वेलकम दोस्तों। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि क्लास 11th का physics का कोर्स बदल गया है। आपको मैं भी लैपटॉप में लेके चल के दिखाऊंगा कि क्या परिवर्तन हुआ है। वैसे मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हम लोग एज ए टीचर 12th में ray optics and wave optics दो सेगमेंट हम लोग पढ़ाते थे Class 12th वालों को। अब जो रे ऑप्टिक्स का सेगमेंट है वो Class 11th में ही पढ़ा दिया जाएगा और इसका जो प्रूफ है, जिससे आपको ये लगे कि ये वैलिड पॉइंट है या सच है, तो मैं अभी लैपटॉप में जो सीबीएसई की साइट है वहाँ पे ले जाके दिखाऊंगा और इस वीडियो में मैं अटैच भी कर दूंगा लिंक, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो देखिए, रे ऑप्टिक्स अगर इधर आ जाता है 11th में, जो 11th में ही आपको पढ़ना होगा, तो 12th में तो ये रहेगा नहीं। इस साल तो है, जो 2019 में, 2019 में जो Class 12th का एग्ज़ाम देंगे बच्चे, उनको तो रे ऑप्टिक्स की पढ़ाई करनी है क्योंकि उन्होंने 11th में तो पढ़ा नहीं है। लेकिन उसके बाद यानी 2020 में 12th का भी कोर्स बदल जाएगा। कोर्स बदलने का मतलब रे ऑप्टिक्स तो रहेगा नहीं, तो या तो कुछ ना रहे, इसकी संभावना बड़ी कम है, वरना कुछ नया सेगमेंट ऐड कर दिया जाएगा। तो ये एक अपडेट था जो बड़ा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि पढ़ाई आप करते हैं कोर्स के अकॉर्डिंग करिए। और इस जो मैं आपको file link करके दे रहा हूँ उसको ध्यान से स्टडी भी कर लीजिएगा। इसमें सारी बातें मेंशन है कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं। तो अगर सीबीएसई बोर्ड में आपको नंबर लाने हैं ज़्यादा, तो कोर्स से स्टिक रहिए और खूब मेहनत उसमें कीजिए, उसी की खूब रिवीजन कीजिए, खूब प्रैक्टिस जमाइए और आपको बेहतर नंबर मिलेंगे। तो चलिए हम लोग लैपटॉप में चलते हैं और देखते हैं।
दोस्तों, जैसे मैं बात कर रहा था कि आपसे अभी कि जो कोर्स में चेंज हुआ है physics में, तो देखिए जो कोर्स में चेंज हुआ है पहले मैं दिखा देता हूँ, फिर आपको बताऊंगा कहाँ से आप देख सकते हैं। ये देखिए physics का कोड नंबर 42 और इसके अंदर सारे मटेरियल लिखे हुए हैं। देखिए आप, जो आपका कोर्स है, नंबर ऑफ पीरियड, मार्क्स कितने हैं, चैप्टर 1 2 3, kinematics 3 4, law of motion, work energy power, 7 chapter, 8 chapter, आप जानते ही हैं सारे चैप्टर पहले से रहे हैं। 9 10 11 चैप्टर ये भी रहा है, thermodynamics is already there, kinetic theory भी रहा है, ऑसिलेशन वेव भी रहा है। और ये देखिए ये जो रे ऑप्टिक्स है ये साहब नया ऐड हो गया है, है ना। और इसके बारे में डिटेल भी देखिए दिया हुआ है यहाँ पर। लास्ट वाले सेगमेंट में आप आ जाइए और आप देखेंगे तो ये देखिए रे ऑप्टिक्स, ये आपका नया एडिशन है इसके अंदर। ये पहले Class 11th में नहीं होता था, ठीक है। और इसमें देखिए क्या बातें लिखी हुई हैं रे ऑप्टिक्स के बारे में, सारी चीजें, optical instrument, microscope, astronomical telescope वगैरह सारा है। तो ये 11th में स्पेशली चेंज है। और अभी का जो है आप 12th का अगर देखना चाहें देखिए तो 12th में भी ये मेंशन आपको दिखेगा, 12th में भी आपको ये मेंशन दिखेगा रे ऑप्टिक्स, सेम चीज। ये देखिए ये आपको रे और वेव ये अभी दोनों में है, क्योंकि जो ट्वेल्थ में बच्चे हैं ना वो इलेवेंथ में तो इसको पढ़े नहीं है, तो ट्वेल्थ में पढ़ के एग्जाम दे देंगे वो, लेकिन नेक्स्ट ईयर ये पक्का है कि यहाँ से ये हट जाने वाला, क्योंकि इलेवेंथ में आ ही चुका है तो दो बार थोड़ी पढ़ाना होगा इसका। तो अब ये हट के कोई ना कोई नया चैप्टर ऐड हो जाएगा ट्वेल्थ में। तो बेसिकली इलेवेंथ वालों का कोर्स तो आज से ही चेंज है 2018-19 के लिए, और ट्वेल्थ वालों का भी कोर्स आगे चेंज हो जाएगा। अब इसको मैं आपको लिंक में भी दूंगा और साथ में आप ये देखिए कि कहां से आप देख सकते हैं। तो ये देखिए सीबीएसई की वेबसाइट पे जाइए, CBSE academy academic dot N I C dot in पे आप उसको टाइप कर लीजिए लिंक में, और यहाँ पर देखिए तो लिखा curriculum for academic year 2018-19, इसको आप क्लिक कर लीजिए। जब आप क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा करिकुलम के बारे में, और यहाँ पर इलेवन ट्वेल्थ की जो बात कही जा रही है इसको इलेवन ट्वेल्थ को आप क्लिक कर लीजिए साहब, और मेन सब्जेक्ट्स पे आ जाइए वॉल्यूम 1 पर, ये देखिए, और इसमें मैं Physics की बात करता हूं आपसे। Physics अपना आना चाहिए, दिख जाओ भाई, ये अभी हमने Physics हमने क्लिक कर दिया। अब ये देखिए सेम जो मैं आपको दिखा रहा था सेम चीज खुल गई। तो आप यहां से चेक भी कर सकते हैं कि ये बिल्कुल पुख्ता इंफॉर्मेशन है, ये बहुत पहले ही करीबन एक डेढ़ महीने पहले ही आ गया था, आपको शायद पता भी हो, लेकिन मैंने सोचा कि मैं भी अपनी तरफ से आपको इन्फॉर्म कर दूं और पढ़ाई नए सिलेबस के हिसाब से आप करें।
अब देखिए, जैसा आपने लैपटॉप में देखा ना, आपको साफ तौर पे दिखाई पड़ रहा है कि क्या चेंजेस हुए हैं। रे ऑप्टिक्स एक पूरा सेगमेंट नया आ गया है। तो मेरी थोड़ी एडवाइस भी है Class 11th वालों से कि जो रे ऑप्टिक्स है उसको थोड़ा केयरफुल रह के पढ़िएगा, क्योंकि कई बार ट्वेल्थ में जो बच्चे रहते थे वो optics as a segment, ray and wave both, उनको थोड़ी सा डिफिकल्टी लेवल महसूस होता था। तो वेव तो नहीं आया, रे आ गया है। तो रे ऑप्टिक्स में आपको थोड़ा सजग रह के पढ़ना पड़ेगा। वैसे आपने क्लास टेंथ में पढ़ाई की है ऑप्टिक्स की थोड़ी बहुत, तो Class 11th में रे ऑप्टिक्स की तरफ जाइए, माइक्रोस्कोप टेलीस्कोप वगैरह भी है, थोड़ा ध्यान से उसको पढ़िए, की पॉइंट्स पकड़िए और कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ाई आप कर ही रहे हैं, बड़े अच्छे नंबर लाने वाले हैं आप। तो मेरा आपको शुभकामनाएं हैं आपके फ्यूचर के लिए। पढ़ाई अभी से शुरू करिएगा। मैंने एक वीडियो भी बनाया है, मैं भी दिखा दूंगा उसमें, जिसमें लिखा है कि अगर आप शुरू से ही ऐसे पढ़ें, 5 पॉइंट्स प्रोग्राम है, शुरू से ही ऐसे पढ़ें तो आपको टॉपर बनने से कोई रोक नहीं सकता। और ये बिल्कुल मैं टीचर हूँ, मैंने एनालाइज किया है और ये 5 पॉइंट्स आपको दिए हैं। अब मैं इधर बाजू में दिखाऊंगा अभी जो वीडियो है, आप उसको ज़रूर देखिए और देखिए और उसको फॉलो कीजिए, और फॉलो कीजिए और रिजल्ट जब आएगा तो आप मुस्कुराएंगे। Wish you all the best, have a nice day.
Maths, physics और मोटिवेशन पे लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Arvind Academy चैनल और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। ऑप्शन अगर मिलता है तो उसमें ऑल करके ओके करिए।